नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक द्रिष्टी चैनल पर। आज के इस विशेश वीडियो में हम आपको सावन के पवित्र महीने के पहले गुरुवार के दिन करने वाला एक अत्यंत प्रभावी और गुप्त उपाय बताएंगे। इस उपाय में साथ हरी इलाइची का उप्योग किया जाता है और इसे करने से आपके जीवन में धन और सम्रिध्ध की वर्षा हो सकती है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है और इस दोरान किये गए उपाय अत्यंत प्रभावी माने जाते हैं। आज हम जिस गुप्त उपाय के बारे में बात करने जा रहे हैं, वह विशेश रूप से आर्थिक समस्याओं को दूर करने और धन की प्राप्ति के लिए है। तो आईए, जानते हैं इस उपाय को करने का सही तरीका और इसके लाभ। सावन का पहला गुरुवार अत्यंत शुभ माना जाता है। इस दिन सुभह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छवस्त्र धारन करें। फिर एक शान्त और पवित्र स्थान पर बैठें। अब हम आपको बताते हैं इस गुप्त उपाय की विधी। साथ हरी इलायची का प्रयोग। सबसे पहले एक छोटी सी चांदी की प्लेट में साथ हरी इलायची रखें। चांदी की प्लेट ना हो तो आप किसी साफ सुथरी थाली का भी उपयोग कर सकते हैं। दीपक जलाएं। एक छोटा दीपक जलाएं और उसे अपने सामने रखें। यह दीपक भगवान शिव की उपासना का प्रतीक है और आपकी पूजा को पूणता प्रदान करेगा। पूजा स्थल पर बैठें। अब आप पूजा स्थल पर बैठें और ध्यान केंद्रित करें। भगवान शिव का ध्यान करें और मन ही मन उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके जीवन से सभी आर्थिक समस्याओं को दूर करें और आपको धन और सम्रिद्धि का आशीरवाद दें। इलायची का मंत्र अब साथ हरी इलायची को एक-एक कर उठाएं और इस मंत्र का उच्चारण करें AUM श्रीहरीं क्लीन महालक्ष्मियाई नमा इस मंत्र का उच्चारण करते हुए प्रत्येक इलायची को अपनी हथेली में रखकर भगवान शिव और मा लक्ष्मी का ध्यान करें इलायची को धूप दीब दिखाएं अब इन साथ हरी इलायची को दीपक के सामने धूप दीब दिखाएं इस दोरान ध्यान रखें कि आपका मन शांत और एकागरचित रहे इलायची को तिजोरी या धन स्थान पर रखें पूजा के बाद इन साथ हरी इलाइची को अपनी तिजोरी या उस स्थान पर रखें जहां आप अपना धन रखते हैं ऐसा करने से उस स्थान पर धन का आगमन बढ़ेगा और आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिलेगी तोस्तों इस गुप्त उपाय को करने से आपके जीवन में धन और सम्रिध्धि की वर्षा हो सकती है यह उपाय सरल और प्रभावी है और इसे करने से आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन आ सकते हैं इस उपाय को करते समय भगवान शिव और मा लक्ष्मी का ध्यान अवश्य करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके जीवन को सुख, समृध्धि और धन से परिपूर्ण करें सावन का महीना भगवान शिव की आराधना का सर्वोत्तम समय होता है इस माह में की गई पूजा और उपायों का फल कई गुना अधिक मिलता है सावन का पहला गुरुवार विशेश रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि यह दिन गुरुवार देवता ब्रहस्पति और भगवान विश्नु की आराधना के लिए उत्तम माना जाता है इस दिन किया गया हर उपाय शुब फल दायक होता है साथ हरी इलाइची से किया गया यह गुपत उपाय अत्यंत सरल है लेकिन इसके प्रभाव बहुत गहरे होते हैं इस उपाय के लिए आपको आवश्यक्ता होगी साथ हरी इलाइची, एक छोटी चांदी की प्लेट या साफ सुत्री थाली, एक दीपक और घी या तेल रुई की बत्ती सबसे पहले प्राथहकाल सनान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें और पूजन स्थल को साफ करें चांदी की प्लेट में साथ हरी इलाइची रखें और दीपक जलाकर सामने रखें। दीपक जलाने के बाद भगवान शिव और मा लक्ष्मी का ध्यान करें और मन ही मन प्रार्थना करें कि वे आपकी सभी आर्थिक समस्याओं का समाधान करें और आपको धन समृध्धि का आशीरवाद दें। अब एक-एक इलाइची उठा कर इस मंत्र का उच्चारण करें। अब एक इलाइची को अपनी हथेली में रखकर मंत्र का उच्चारण करें और ध्यान के इंद्रित रखें। इसके बाद साथ हरी इलाइची को दीपक के सामने धूब दीब दिखाएं। ध्यान रखें कि आपका मन शांत और एकाग्र चित्त रहे। इस उपाय को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करें। पूजा समाप्त होने के बाद इन साथ हरी इलाइची को अपनी तिजोरी या उस स्थान पर रखें जहां आप अपना धन रखते हैं। ये उपाय आपकी तिजोरी को धन धानने से भर देगा और आपके जीवन में सम्रिध्ध लाएगा। दोस्तों, ये उपाय अत्यंत सरल है और इसे करने में अधिक समय नहीं लगता। लेकिन इसके लाब अत्यंत प्रभावी होते हैं। यदि आप आर्थिक समस्याओं से जूँज रहे हैं या अपने जीवन में धन की वर्षा चाहते हैं, तो इस गुप्त उपाय को अवश्य अपनाएं। भगवान शिव और मा लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में सुख, शान्ती और सम्रिध्धि का आगमन होगा। हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकें। धन्यवाद।